दोस्तों, इस video में हम समझेंगे माइक्रोसॉफ्ट Word में हम एक resume कैसे बनाते हैं। यदि आप MS Word में resume बनाना चाहते हैं तो मैं इस video में आपको step by step resume बनाने का जो मेथड है वो बताने वाला हूँ। वैसे तो आपने resume के बहुत सारे फॉर्मेट देखे होंगे, लेकिन आज हम बनाएंगे कुछ इस प्रकार का एक फॉर्मेट। इस तरह से आप एक resume बना सकते हो और उसे किसी भी जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो चलिए आरंभ करते हैं इस video को। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे जाऊँगा फाइल मेन्यू में और यहाँ से एक न्यू पेज लूँगा, ब्लैंक डॉक्यूमेंट क्रिएट। तो यहाँ पे हमारे पास एक न्यू पेज आ चुका है। सबसे पहले हम इस पेज का सेटअप करेंगे, यानी कि किस पेपर साइज में आप ये resume बना रहे हो तो वो हम सबसे पहले यहाँ पे सेटअप करेंगे। तो यहाँ पे पेज लेआउट में जाऊँगा और यहाँ से साइज पे जा करके यहाँ से मैं ए फोर साइज में इसको बनाऊंगा। ए फोर साइज सेलेक्ट किया तो अब ये प्रॉपर ए फोर साइज में हो चुका है। ये देख सकते हो कुछ इस तरह का। यहाँ से ये मार्जिन भी मैं कम ज़्यादा कर सकता हूँ कुछ इस तरह से, तो मैं कुछ इतना कर लेता हूँ इसको। ये सब करने के बाद यहाँ पे मैं टाइप करूँगा सबसे पहले resume. resume मैंने टाइप किया, स्पेस दिया, सेलेक्ट किया इसको और यहाँ से बोल्ड कर दूंगा। अब इसका जो साइज़ है वो मैं बढ़ाऊंगा 26 के आसपास, ठीक है, इतना आपको रख लेना है। मैं 24 यहाँ पे रख रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैं इसको सेंटर में रखूँगा। तो सेंटर में करने के लिए मैं होम टैब में जाऊँगा और यहाँ पे क्लिक करूँगा। ये सेंटर है, इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ तो इसका जो अलाइनमेंट है वो सेंटर हो चुका है, ठीक है। कर्सर को यहाँ रखा, इंटर प्रेस करेंगे। बस इसी तरह से हम इस resume को बनाते हुए चलेंगे। अब यहाँ पे कर्सर सेंटर में है तो मैं इसको लेफ्ट में लेके आऊँगा। उसके लिए मैं यहाँ पे क्लिक कर दूंगा तो ये लेफ्ट में आ जाएगा। इसकी साइज काफ़ी ज़्यादा बड़ी है तो मैं यहाँ से साइज करूँगा तो मैं इसकी साइज यहाँ पे 16 रखूँगा। आप यहाँ से कर सकते हो 16 में, ये देखिए। अब यहाँ पे हम जिस व्यक्ति के नाम से resume बना रहे हैं उसका नाम यहाँ पे मेंशन कर देंगे। अब मैं इंटर प्रेस करूँगा, उसके बाद मैं इसका साइज़ रखूँगा 12। तो यहाँ से मैं इसका साइज़ ये कर लेता हूँ 12 और यहाँ पे मैं टाइप करूँगा एड्रेस। अब जो भी एड्रेस है वो आपको मेंशन यहाँ पे कर देना है। एड्रेस हो गया, इंटर प्रेस करूँगा, यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ जीमेल। जो भी जीमेल है वो आपको मेंशन करना है, जीमेल मेंशन करना आपको अनिवार्य है। इंटर प्रेस करूँगा, यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ फ़ोन नंबर या फिर मोबाइल नंबर। जो भी मोबाइल नंबर है वो हमें यहाँ पे मेंशन करना है। अब यहाँ पे हम इंटर प्रेस कर देंगे। अब देखिए यहाँ पे कुछ इस तरह से ये सब मैंने मेंशन किया है। अब इनको क्या है, मैं यहाँ पे स्पेस बहुत ज़्यादा आ रहा है तो स्पेस कम करूँगा। तो मैं सिंपल इस तरह से सेलेक्ट किया और यहाँ पे जाऊँगा मैं होम टैब के अंदर पैराग्राफ ग्रुप में और यहाँ से मैं रिमूव स्पेस आफ्टर पैराग्राफ इस पर क्लिक करूँगा तो कुछ इस तरह से ये हो जाएगा। अब यहाँ पे जीमेल है, जीमेल यहाँ पे ब्लू कलर में आ रहा है, यानी कि एक तरह से लिंक यहाँ पे बन गई है। तो इसको हटाने के लिए मैं राइट क्लिक करूँगा इसके ऊपर और रिमूव हाइपर लिंक पे क्लिक करूँगा तो ये नॉर्मल हो जाएगी। अब यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ दोस्तों, अब मेरा कर्सर यहाँ पे, अब यहाँ पे मैं टाइप करूँगा कैरियर ऑब्जेक्टिव। उसके बाद मैं इसका साइज़ है वो बढ़ा लेता हूँ, यहाँ से साइज़ में रखूँगा इसका 16, ठीक है। एंटर किया, इसका साइज़ मैं कम करूँगा कंट्रोल शिफ्ट और लेस देन की से, ठीक है, बारह साइज़ रखूँगा और कंट्रोल बी से अनबोल्ड कर दूंगा इसको। देखिए कैरियर ऑब्जेक्टिव में कुछ इस तरह के वर्ड यहाँ पे लिखने होते हैं जिससे थोड़ा जो इंटरव्यूअर है वो थोड़ा अट्रैक्टिव हो जाए, मतलब कि कुछ ऐसे पॉजिटिव वर्ड यहाँ पे लिखने होते हैं। तो ये जो मैं लिख रहा हूँ आप चाहो तो इनको भी यूज कर सकते हो, अदरवाइज़ आप अपने अकॉर्डिंग स्वयं टाइप कर सकते हो। तो ये टेक्स्ट मैंने टाइप किया है। अब मैं इसको सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे इसको जस्टिफाई करूँगा मैं। तो यहाँ पे क्लिक करूँगा जस्टिफाई ऑप्शन पे, होम टैब में जस्टिफाई ऑप्शन पे क्लिक करूँगा, जो लाइन्स है हमारी जो बराबर में आ जाएंगी। ठीक है, अब मैं इंटर प्रेस कर देता हूँ। अब यहाँ पे मैं टाइप करूँगा दोस्तों क्वालिफिकेशन, जो भी आपके पास क्वालिफिकेशंस हैं उनको यहाँ पे मेंशन करेंगे। तो मैं इसको सेलेक्ट करूँगा, इसकी साइज़ में 16 रखूँगा और यहाँ से बोल्ड। इसके बाद इंटर प्रेस करूँगा। अब देखिए क्वालिफिकेशन है उनको मैं एक टेबल में प्रेजेंट करूँगा। तो यहाँ पे मैं एक टेबल इंसर्ट करूँगा। टेबल इंसर्ट करने के लिए मैं जाऊँगा इंसर्ट में टेबल पे और यहाँ से तीन कॉलम ये लूँगा मैं, और यहाँ पे हमारा कर्सर आ चुका है। यहाँ मैं टाइप कर देता हूँ, जैसे टेंथ है तो टेंथ को हम, तो यहाँ पे हम टेंथ को मेंशन करेंगे। अब इन तीनों सेल्स को मैं सेलेक्ट करूँगा, ठीक है, इस पूरी रो को सेलेक्ट किया और उसके बाद मैं जाऊँगा होम टैब के अंदर और यहाँ से साइज़ रखूँगा ट्वेल्व और बोल्ड ही रखूँगा। कर्सर को यहाँ रखा। अब ये कब पास किया है तो वो मेंशन करना है, ठीक है, किस बोर्ड से किया है तो वो बोर्ड आपको यहाँ पे मेंशन करना है। तो मैंने ये board of secondary education Odisha ये मैंने कर दिया है। टैब प्रेस करूँगा एंड यहाँ पे ट्वेल्थ, ट्वेल्थ की डिटेल मेंशन करेंगे। टैब प्रेस किया तो नेक्स्ट जो रो है वो ऑटोमेटिक आ जाती है। यहाँ पे मैं टाइप करूँगा ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन मेंशन किया, टैब प्रेस किया। ग्रेजुएशन आपने कब कंप्लीट किया है वो ईयर आपको मेंशन करना है। यहाँ पे किस यूनिवर्सिटी से किया है तो वो भी आपको मेंशन करना है, ऐसा, ठीक है, ये मैंने मेंशन कर दिया है। अब टैब प्रेस करूँगा तो नेक्स्ट जो रो है वो आ जाएगी। तो यहाँ पे और कोई डिग्री है, डिप्लोमा है, वो सब कुछ आपको मेंशन यहाँ पे करना है। टैब प्रेस करूँगा, नेक्स्ट सेल में कर्सर चला जाएगा। यहाँ पे मैं 2022 मेंशन कर दूंगा, मतलब जब जिस ईयर में किया है वो आपको मेंशन कर देना है। और यहाँ पर मैं टाइप कर देता हूँ ये आपने किस यूनिवर्सिटी से किया है, ठीक है, ये इस तरह से यहाँ पे मेंशन कर देना है। अब यहाँ पर मैं कुछ इस प्रकार से इसको एडजस्ट करूँगा, ये जो टेक्स्ट है इसको, तो यहाँ पे जो लाइन है इसको पकड़ के इस तरह ड्रैग करना है लेफ्ट साइड में, इसको पकड़ के लेफ्ट साइड में ड्रैग करना है। तो यहाँ पे देख सकते हो हमारा जो टेक्स्ट है वो एकदम एडजस्ट हो चुका है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे मैं कर्सर को रखूँगा। और भी कोई आपके पास डिग्री वगैरह है तो सब कुछ आपको मेंशन करना है। तो मैंने आप कर्सर यहाँ पे रख लिया। अब यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ एक्सपीरियंस, एंटर करूँगा। अब if you don't have any experience then you can mention fresher, तो मैं यहाँ पे फ्रेशर ही यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ because I have not any experience. तो मैंने ये फ्रेशर यहाँ पे टाइप किया, इसका साइज़ कम करूँगा मैं, अनबोल्ड कर देता हूँ, इंटर करूँगा। अब यहाँ पे मैं स्किल्स टाइप करूँगा। स्किल्स यानी कि आपको क्या क्या आता है, आपके पास स्किल्स क्या हैं, कोई भी काम हो सकता है वो आपको यहाँ पे मेंशन करना है, ठीक है। एक चीज़ और, यहाँ पे जो हमारी टेबल है ये थोड़ा इधर लेफ्ट साइड में जा रही है, तो मैं क्या करूँगा इसको एकदम मार्जिन में लेके आऊँगा। यहाँ पे पकड़ा कुछ इस तरह से और ये देखिए, तो इस तरह से आप ये एडजस्ट कर सकते हो। स्किल्स मेंशन करने के लिए इंटर प्रेस करूँगा, साइज में कर लेता हूँ कम, दो बार प्रेस किया कंट्रोल बी, तो ये अनबोल्ड हो जाएगा। अब यहाँ पे मेरे पास जो भी स्किल्स हैं वो मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ, यानी कि वर्डप्रेस के द्वारा एक वेबसाइट बनाना। तो इस तरह की कोई भी स्किल्स आपके पास हो सकती है, आपको वो मेंशन करना है। आप किस फील्ड में काम करते हो उससे रिलेटेड जो भी स्किल्स हैं वो आपको मेंशन करना है। चलिए यहाँ पे मैं बुलेट्स को यूज करूँगा, तो एज ए बुलेट यहाँ पे हम इसको बनाएंगे। तो मैं जाऊँगा यहाँ पे होम टैब में और यहाँ पे मैं ये बुलेट्स ले लेता हूँ। आप किसी भी तरह का बुलेट ले सकते हैं, मैं ये लूँगा। तो मैं कुछ इस तरह का ये पॉइंट वाला ले लेता हूँ, ठीक है। अब देखिए ये थोड़ा इधर आ रहा है राइट साइड में, तो मैं इस, एकदम इसके बराबर में लेके आऊँगा, ये एस के बराबर में। तो इसके लिए यहाँ पे आना है आपको ऊपर, और यहाँ पे आपको इंडेंट दिखाई दे रहे होंगे दो, मतलब एक ऊपर की तरफ एक एरो जैसा आइकन और एक नीचे की तरफ एरो जैसा आइकन। ड्रैग करना है, इनकी हेल्प से हम लाइन को एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये कुछ इस तरह से देखिए यहाँ पे आ गया है, इसको मैं पकड़ूंगा तो ये यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। और भी मैं कर सकता हूँ इसको यहाँ पे, तो इस प्रकार से यहाँ पे एडजस्ट कर लेना है। एंटर प्रेस करूँगा तो ऑटोमेटिक यहाँ पे जो अगला बुलेट है वो आ चुका है। आगे मेंशन करूँगा मैं, ठीक है, एंटर किया, यहाँ पे मैं टाइप करूँगा फंडामेंटल्स नॉलेज ऑफ गूगल, ठीक है, एंटर। तो ये मेरी स्किल्स यहाँ पे हो गई। एंटर प्रेस करूँगा मैं तो यहाँ पे बुलेट आ चुका है। इसको हटाने के लिए मैं एक बार और एंटर प्रेस करूँगा और एक बार और करूँगा तो जो मेरा कर्सर है वो नीचे आ जाएगा। अब यहाँ पे मैं टाइप करूँगा पर्सनल डिटेल। पर्सनल डिटेल में हम यहाँ पे इसको करेंगे थोड़ा सा 16 बोल्ड, ठीक है, एंटर करेंगे। एंटर किया, अब इसका साइज मैं कम कर लेता हूँ कंट्रोल शिफ्ट लेस देन से। तो पर्सनल डिटेल में हम मेंशन कर देंगे, जैसे फादर्स नेम है, दो बार टैब प्रेस किया, कॉलन, फिर एक बार प्रेस किया, उसके बाद जो भी पिता का नाम है वो आपको यहाँ पे लिख देना है। ये मैंने यहाँ पे टाइप किया, इंटर प्रेस करूँगा, डेट ऑफ बर्थ, दो बार tab press, colon, date of birth है वो मेंशन करना है, ठीक है, इंटर। यहाँ पे मेंशन करूँगा मैं जेंडर, दो बार टैब, मतलब इस तरह से आपको टैब प्रेस करते हुए चलना है, स्पेस प्रेस नहीं करना है। स्पेस से ये एकदम बराबर में नहीं आएगा, टैब प्रेस करोगे तो ये जो कॉलन है ये एकदम बराबर में आएंगे सब के सब, ठीक है। इंटर, मैरिटल स्टेटस टाइप कर देना है यहाँ पे, इंटर नेशनैलिटी इंडियन, यहाँ पे जो लैंग्वेज आती है वो मेंशन कर देनी है आपको, हिंदी, इंग्लिश, इसके अलावा कोई और आती है तो वो आपको और भी कोई इसमें चीज़ ऐड करना चाहते हो जैसे हॉबीज़ है तो वो भी आप मेंशन कर दो, आपकी किस चीज़ में रुचि है, ड्राइंग, लेसन, म्यूज़िक। तो ये मेरी यहाँ पे पर्सनल डिटेल हो गई। अब मैं इंटर प्रेस करूँगा और एक बार और करूँगा, उसके बाद यहाँ पे डिक्लेरेशन टाइप करूँगा मैं, डिक्लेरेशन हो गया, इसको मैं सेलेक्ट करूँगा, यहाँ पे बोल्ड और साइज़ में 16 रखूँगा। फिर मैं यहाँ पे इंटर प्रेस करूँगा और यहाँ पे मैं इसका साइज़ कम कर देता हूँ, टाइप करूँगा मैं यहाँ पे, यहाँ पे हेयर वाई गलत है तो इसको मैं सही करूँगा यहाँ से। अब मैं इंटर प्रेस करूँगा एक बार, एक बार और करूँगा, यहाँ पे मैं मेंशन कर देता हूँ डेट, टैब को, टैब को बार बार प्रेस करूँगा और यहाँ पे लेके आऊँगा कर्सर को, यहाँ पे मैं ब्रैकेट में टाइप कर देता हूँ जो भी नाम है। अब आप देख सकते हो कुछ इस तरह का हमारा ये resume है वो बना है। देखिए यहाँ को, यहाँ पे हम थोड़ा सा एडजस्ट करेंगे। एडजस्ट करने के लिए जैसे कि यहाँ पे मैं एक्सपीरियंस में थोड़ा सा स्पेस बढ़ाना चाहता हूँ तो एंटर करूँगा। तो इस तरह से दोस्तों आप ये resume है वो बना सकते हो आसानी से, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपको फ़ोटो मेंशन करना है या फिर आपको कोई लाइन यहाँ पे ड्रॉ करनी है तो वो आप कर सकते हो। तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे कर्सर को रखा और यहाँ से ऐड स्पेस आफ्टर पैराग्राफ इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे तो इस प्रकार से यहाँ पे एक स्पेस आ जाएगा। अब यहाँ पे मैं एक फ़ोटो लगाना चाहता हूँ तो फ़ोटो लगाने के लिए इंसर्ट में जाऊँगा, पिक्चर पे जाऊँगा, यहाँ से मैं डेस्कटॉप पे मेरा एक फ़ोटो पड़ा है उसको मैं यहाँ पे ले लेता हूँ, ये वाला, ठीक है। ओपन करूँगा इसको मैं, ये आ चुका है। इसको मैं इन फ्रंट, इसको मैं इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट करूँगा, टेक्स्ट रैपिंग में जा करके इन फ्रंट ऑफ टेक्स्ट, और यहाँ से छोटा कर लूँगा और यहाँ पे एडजस्ट कर देता हूँ, जितना बड़ा आपको रखना है रख सकते हैं, ये देखिए, ठीक है। अब इसके ऊपर बॉर्डर लगाना है आपको तो बॉर्डर भी लगा सकते हैं। यहाँ से पिक्चर बॉर्डर में जाएंगे, यहाँ से कोई भी कलर ले लीजिए, ये देखिए। अब यहाँ पे मैं एक लाइन भी ड्रॉ कर देता हूँ, इंसर्ट में जाऊँगा, शेप में जाऊँगा, यहाँ से लाइन उठाया और शिफ्ट को होल्ड करके इस तरह से ड्रैग करूँगा यहाँ तक, ठीक है, जहाँ तक भी आप लेना चाहें। यह आ चुका है। लाइन का मेरे को साइज़ बढ़ाना है तो मैं यहाँ से बढ़ा सकता हूँ इतना, तो ये कुछ इस तरह से देखने में लगेगा हमारा resume, ठीक है। नीचे आएंगे, यहाँ पे देख सकते हो एडजस्ट हो चुका है हमारा सब कुछ एकदम प्रॉपर तरीके से। और भी इसमें कोई स्पेलिंग मिस्टेक वगैरह है तो वो आप चेक कर लेना, क्योंकि स्पेलिंग मिस्टेक आपको नहीं करना है, ठीक है। resume को आप जितने अच्छे से बना के लेके जाओगे उतने ही आपके जॉब के चांस ज़्यादा होते हैं, ठीक है। तो इस तरह से कोई भी स्पेलिंग मिस्टेक आपको नहीं करना है। अब देखिए इसको हमें सेव करना है पीडीएफ में। सेव करने के लिए मैं जाऊँगा यहाँ पे ऑफिस बटन पे या फिर फाइल मेन्यू में, और यहाँ पे सेव एज पे क्लिक करूँगा।
और यहाँ से मैं चूज़ कर लेता हूँ सेव एज टाइप में पीडीएफ। ठीक है, पीडीएफ को सेलेक्ट कर लेना है और आपको सेव कर देना है। चलिए इसको मैं सेव कर देता हूँ। सेव मैंने किया, ये देख सकते हो ये सेव किया था वो कुछ इस तरह का बन के आया है। ठीक है, आप इसको कहीं पर भी सेंड कर सकते हो, प्रिंट निकलवा सकते हो। तो यहाँ पे यदि आप इसका प्रिंट लेना चाहते हो तो सिंपल कंट्रोल एफ टू में प्रेस कर रहा हूँ, ये इसका प्रीव्यू है, इस तरह से ये बना है। ठीक है, तो इस तरह का एक resume हम माइक्रोसॉफ्ट Word में कैसे बनाते हैं ये आपको समझ में आ गया होगा। तो I hope ये video आपको पसंद आया होगा। video पसंद आए तो video को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार विजिट किया तो इसको सब्सक्राइब करना। मैं मिलता हूँ आपको किसी नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।